Hello and welcome to your very own YouTube channel Desi Pataka. मैं हूँ आराधना आपके साथ। pavitra punia घर से बेघर हो चुकी हैं और घर से बेघर होकर उन्होंने इंटरव्यू में काफी कुछ बोला है। किसके बारे में क्या बोला है पवित्रा ने, किसका गेम उन्हें अच्छा लग रहा था, किसके साथ उनका इमोशनल कनेक्ट हुआ था, इन सभी बातों का जवाब देने वाली हूँ। इनफैक्ट उन्होंने भूत के ऊपर भी खुलासा करा है, तो दिल थाम कर बैठिए। पवित्रा से जब पूछा गया कि उनका घर के अंदर अगर किसी से इमोशनल कनेक्ट हुआ तो उन्होंने एजाज का नाम लिया और घर के अंदर जो सबसे अच्छा समय उन्होंने बिताया वो तब बिताया जब वो रेड जोन में एजाज के साथ थी। और जो बात उन्हें एजाज की हमेशा याद रहेगी या बिग बॉस के घर की किसी कंटेस्टेंट की सबसे ज्यादा याद रहेगी, वो होगा एजाज का उनके लिए रेड जोन के अंदर रोटी बनाना। इसके अलावा पवित्रा ने यह भी कहा कि वहां पर सच में कुछ ना कुछ है, कुछ ऐसे एरियाज हैं जहां पर है। पवित्रा ने कहा आप सोचिए रोटी बनाए हुए मुझे बहुत देर हो गई थी और अगर तब से तवा जल रहा होता तो तवा बहुत गर्म होता, गैस बहुत गर्म होती, लेकिन वो उतनी गर्म थी कि मानो अभी अभी जली है और मुझे वहां पर नेगेटिव एनर्जी महसूस हुई। तो यानी कि इसका मतलब पवित्रा का कहना अभी भी यही है कि घर के अंदर भूत है। इसके साथ साथ पवित्रा ने यह भी कहा है कि कविता और निक्की इन दोनों के साथ कोई सहारा नहीं है, इसलिए इन दोनों ने एक दूसरे का कंधा ले रखा है। असली अलायंसेस तो घर के अंदर है ही नहीं। और सबको डर लगता था कि पवित्रा को अगर हम अपने साथ लेंगे तो ऑब्वियसली वो सच बोलेगी, सही का साथ देगी और, अ, मुद्दे पर अपना सही पॉइंट ऑफ व्यू रखेगी और जबान से नहीं फिरेगी। इसी वजह से मेरा कोई दोस्त घर के अंदर नहीं बन पाया। और rahul Ali का अलायंस भी इसीलिए बना क्योंकि rahul को कोई और ऑप्शन मिल नहीं रहा था घर के अंदर। इन सभी बातों पर पवित्रा ने जवाब दिया है। और पवित्रा को जो सबसे ज्यादा चांसेस अगर किसी के शो जीतने के लग रहे हैं तो वो है rubina। जी हाँ, पवित्रा को भी rubina एक स्ट्रॉन्ग कंटेस्टेंट लग रही हैं, लेकिन पवित्रा ने यह कहा है कि अगला एलिमिनेशन जो हो सकता है वो अभिनव का हो सकता है। पवित्रा के अकॉर्डिंग अभिनव एक कमजोर कंटेस्टेंट है, लेकिन फिर भी उन्होंने अभिनव को घर के अंदर बहुत जाना और उनका कहना है कि मेरे दिल में अभिनव के लिए इज्जत और बढ़ गई है। वेल, दोस्तों, ये था pavitra punia की इंटरव्यू की वो बातें जो आप तक पहुंचानी जरूरी थी। जैसे ही कोई और अपडेट आएगी बिग बॉस की मैं फिर से आपको बताऊंगी जरूर, लेकिन कमेंट्स में लिखकर बताइएगा कि आपको पवित्रा कितनी पसंद थी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। Good bye guys.